नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल एग्जाम किंग पर बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साइंस के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। प्यारे बच्चों, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा और उसके बाद आपको क्वेश्चन का आंसर बता दिया जाएगा। और सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट है कि प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ताकि आपके जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और जुड़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोल का मुख्य संगठक क्या है? आपने बताना है पेट्रोल का मुख्य संगठक क्या है। तो राइट आंसर होगा option B octane, option B रहेगा प्यारे बच्चों आपका राइट आंसर। याद रखिएगा पेट्रोल का मुख्य संगठक ऑक्टेन है। चलिए सेकंड देखिएगा, सेकंड है प्यारे बच्चों आपके लिए प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? बताइएगा प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? तो ऑप्शन ए मीथेन रहेगा आपका राइट आंसर। थर्ड देखिएगा, कुछ स्थानों में वनस्पति के अपघटन के कारण उत्पन्न गैस है। कुछ स्थानों में वनस्पति के अपघटन के कारण उत्पन्न गैस कौन सी है? तो ऑप्शन डी मीथेन रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा प्यारे बच्चों, गैसोहोल का एक मिश्रण है। प्रश्न आपका गैसोहोल का एक मिश्रण है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गैसोलीन और एथेनॉल का, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, कार के इंजन में नॉकिंग से बचने के लिए निम्न में से कौन प्रयोग में लाया जाता है? बताइएगा कार के इंजन में नॉकिंग से बचने के लिए निम्न में से कौन प्रयोग में लाया जाता है? तो option C tetra ethylene, option C रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश ने गैसोलीन में इथेनॉल मिश्रित करना कानून अनिवार्य कर दिया है? तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी ब्राजील, यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन है? निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। इनमें से जो प्राकृतिक गैस है वो क्या है? वो एक जीवाश्म ईंधन है, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का माप है। ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का माप क्या है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पेट्रोल की, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है देखिएगा, बायोगैस यंत्र में निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? तो राइट आंसर होगा डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका ऑप्शन सी मीथेन यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा प्यारे बच्चों, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? आपसे पूछा गया है सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो ऑप्शन ए ब्यूटेन रहेगा यहाँ पर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आपके लिए छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही निम्नलिखित में से किसके अपघटन से प्राप्त होती है? तो राइट आंसर रहेगा dear students option B methane यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। ट्वेल्व देखिएगा, मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र है। मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो ऑप्शन बी धान का खेत रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टीन देखिएगा, प्राकृतिक गैस और बायोगैस दोनों में कौन सी गैस होती है? प्राकृतिक गैस और बायोगैस दोनों में कौन सी गैस होती है? तो ऑप्शन ए मीथेन रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, एथाइन एक उदाहरण है, किसका उदाहरण है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए त्रिआबंध वाले यौगिक का, तो ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स फिफ्टीन देखिएगा, निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा एक गैस वेल्डिंग के प्रयोग में आता है? तो option D acetylene, option D रहेगा आपका राइट आंसर। सिक्सटीन देखिएगा, सीएनजी है, क्या है सीएनजी? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। कंप्रेस नेचुरल गैस ए रहेगा आपका राइट आंसर। सेवनटीन देखेगा, स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रित हेतु प्रयुक्त सीएनजी में मुख्यतः उपस्थित है, क्या उपस्थित है? Option A C H four A रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स एटीन देखेगा, गैसोहोल है, क्या है gasohol? Option A ethyl alcohol plus petrol, तो ए रहेगा आपका राइट आंसर। नाइनटीन देखेगा, शीशा किसके उत्पादन के लिए अति उत्तम कच्चा माल है? तो राइट आंसर का प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका ऑप्शन सी अल्कोहल होगा आपका राइट आंसर। ट्वेंटी देखिएगा, कैल्शियम कार्बाइड जल से क्रिया करने पर देता है, कैल्शियम कार्बाइड जल से क्रिया करने पर क्या देता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी एसिटिलीन यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों ट्वेंटी वन देखिएगा, निम्नलिखित गैस मिश्रणों में से कौन सा वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो ऑप्शन बी ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन बी रहेगा आपका राइट आंसर। ट्वेंटी टू देखिएगा, बेंजीन के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो राइट आंसर का डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन बी, इसमें 12 सिग्मा एवं 3 पाई बंद होते हैं, तो बी रहेगा आपका राइट आंसर। 23 देखेगा, एथिल अल्कोहल में निम्न को मिलाकर जहर बनाया जाता है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मेथेनॉल एवं पिरिडीन, ऑप्शन बी रहेगा आपका राइट आंसर। 24 देखिएगा प्यारे बच्चों, एलपीजी में सबसे अधिक मात्रा में क्या होता है? एलपीजी में सबसे अधिक मात्रा में क्या होता है? तो ऑप्शन डी ब्यूटेन होता है, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। 25 देखेगा, इंडियन गैस यानी एलपीजी मिश्रण है, किसका मिश्रण है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ब्यूटेन एवं प्रोपेन का, तो सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों 26, सिलेंडरों में खाना पकाने वाली गैस किस रूप में भरी होती है? ऑप्शन ए तरल रूप में भरी होती है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। 27 देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी तत्व सभी कार्बनिक यौगिक में मिलता है? बताएगा प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिक में मिलता है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए कार्बन आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, दूध को दही के रूप में खट्टा करना इसका एक उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है? किण्वन का, सी रहेगा आपका राइट आंसर। 29 देखेगा, डीजल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? बताएगा बच्चों, डीजल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? तो ऑप्शन ए सीटेन संख्या, ऑप्शन ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिएगा नेक्स्ट है प्यारे बच्चों 30 देखेगा, बायोगैस का मुख्य घटक है, क्या है बायोगैस का मुख्य घटक? तो राइट आंसर का ऑप्शन बी मीथेन रहेगा आपका राइट आंसर। 31 देखेगा, एक बायोगैस संयंत्र में निम्न में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो ऑप्शन ए किण्वन प्रक्रिया होती है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। 32 देखेगा, एलपीजी गैस के मुख्य अवयव है। क्वेश्चन आपका एलपीजी गैस के मुख्य अवयव है, तो ऑप्शन सी एथिन, प्रोपेन और ब्यूटेन, सी रहेगा आपका राइट आंसर। 33 देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने के लिए उपयोग में लाया जाता है? तो B calcium carbide, option B रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, थर्टी फोर देखिएगा, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी एसिटिलीन, तो सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा थर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन फलों को पकाने में बढ़ावा देता है? बताइएगा डियर स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन फलों को पकाने में बढ़ावा देता है? तो ऑप्शन डी एथिलीन होगा आपका राइट आंसर। डियर स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो प्लीज लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है थर्टी सिक्स देखिएगा, ऑक्टोपस है एक, क्या है ऑक्टोपस? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मृदु कवची है ऑक्टोपस, तो डी रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टी सेवन देखिएगा, थर्टी सेवन डियर से आपके लिए डेलीफिश के नाम से जाना जाता है, तो किसको जाना जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ऑक्टोपस को जाना जाता है, तो डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा डियर थर्टी एट, तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? तो किस संघ का प्राणी है? Option D Echinodermata, option D होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा थर्टी नाइन, थर्टी नाइन यहाँ पर आपका फेरेटी मापोस्थुमा निम्न में से किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ऑप्शन ए केचुए का वैज्ञानिक नाम है डियर स्टूडेंट्स, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कीटों में कितनी जोड़ी टांगे होती है? आपने बताना यहाँ पर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कमेंट बॉक्स में प्रत्येक बच्चा आंसर जरूर लगाएगा। कीटों में कितनी जोड़ी टांगे होती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी थ्री, यानी तीन होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट फोर्टी वन, निद्रा रोग फैलाती है, क्या फैलाती है प्यारे बच्चों? ऑप्शन ए सीसी मक्खी, ए रहेगा आपका राइट आंसर। फोर्टी टू देखिएगा, एम्फीबिया बताता है, क्या बताता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को, तो डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है? तो ऑप्शन सी लंगूर यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। फोर्टी फोर देखिएगा, मानव सदृश लघुतम कपि है, तो राइट आंसर होगा डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपका ऑप्शन ए गिबन यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। फोर्टी फाइव देखिएगा, निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चमगादड़ यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। चलिए फोर्टी सिक्स देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं? डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं तो ऑप्शन डी सतनी में, डी रहेगा आपका राइट आंसर। 47 के साथ जुड़ेगा। 47 आपके लिए डायनासोर थे, क्या थे? डायनासोर थे, तो राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन डी। श्री सर्प जो अब क्या हो गए हैं? लुप्त हो गए हैं, समाप्त हो गए हैं, तो डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है क्या 48 है यहाँ पर आपका, सामान्यतः जीव अपना स्थान बदल सकते हैं किंतु निम्न में से कौन सा जीव स्थान नहीं बदल सकता? तो राइट आंसर होगा आपका option D sponge, option D होगा आपका राइट आंसर। 49 देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की मछली है? तो ऑप्शन सी आश्विमिन, ऑप्शन सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आज का लास्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स आपका, निम्नलिखित में से कौन मछली नहीं है? तो ऑप्शन ए स्टार फिश रहेगा आपका राइट आंसर। तो डियर स्टूडेंट्स ये थे आज के आपके टॉप साइंस के 50 क्वेश्चन जो बार-बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करे हैं, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ। तब तक डियर स्टूडेंट्स सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।